गड़ के जंजाती से संबद प्रस्ण देखेंगे जो आपके CGPSC और व्यापाउं में विगत वर्षों से प्रस्ण पुछे गए हैं है ना और 36 गड़ में आने वाली भरतियां हैं पहुंच सारी भरति आने वाली हैं अगर आप लोग तयारी करना चाहते हैं तो जल्दी से वीडियो को सस्क्राइब कर लीजेगा वेल आइकन के घंटी को और पर सेट करेजेगा जब भी मैं रिलेटेड वीडियो अपलोड करूंगा तो नोटिक्रिकेशन के माध्यम से आपको मिल जाएगा वीडियो को लाइक कर देजेगा चलिए जल्दी से जितने भी प्रश्न कराने वाला हूँ आपके व्यापाम PSC में विगत वर्षों से बार बार एक्जाम में पूछा गया है ठीक है टोटल हम अब्जेट्ट्व कोशन करेंगे वन लाइनर के तौर बार वीडियो को देख कर जाना भोलना माँ अगर वीडियो में एक बार में समझ नहीं आता तो वीडियो को डाउनलोड कर लेना ठीक है एक्जाम देने स्पेल एक बार वीडियो को देख कर जाना चली स्टार्ट करते हैं ज्यादा समय नहीं लेते आपके CGPSC और व्यापम में कई बार विगत वर्षों से जन जातियों से संबधित प्रशन पूछा गया है तो पहला कोईसन है जद्रिगड के जो सोना खान इस्टेट के किस जमिंदार थे बिंजवार के थे आपके 16 में पूछा गया है 36 की बस्तर प्रभाव की अनुसूचित जन जाती है अब उच मारियां आपके CGPSC 2017 में पूछा गया है जितने भी कोईसन लेका रहा हूं व्यापम PSC का विगत वर्षों से कोईसन पूछा गया है तयारी करना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्रेब और वीडियो को लाइक कर द प्रजा जो जन जाती है आपका धुरुवा के नाम से जाना जाता है ठीक है जन जाते हों कौन सी है जो कांकेर और बस्तर जिले में नहीं पाय जाती तो आपके CGPSC 2010 में पूछा गया है वीर नरायंसे किस जन जाती के समूथ है तो आप सबी को मालूम होगा वीर नरायंसे जो है बिंजभार जन जाती के संबंदी थे और प्रथम वीर सहीद है ठीक है अब मुरिय जन जाती का पारंपरिक निवास छेतर आपका नरायंपुर है सिजी पेस्टी 2019 में पुछा गया है उसी प्रकार चतिर गर राज्य के बिंजभार जाती के तीन है आपका तीर कौन सा है तीर जो चिन है इसी के साथ भी विवाग किया जाता है सिजी पेस्टी 2016 में ठीक है यहां तक क्लियर हो गया चलिए जितने भी मैं प्रस्ण लेकर आँ पूरा वियापम और पीस्टी का है ठीक है तो देखिए इसके बाद हम देखेंगे 36 राज्य के बिंजभार जाती के चिन है क्यों सा है तीर याद रखेगा तीर चिन है 2016 में पूछा है किसने इस र जाति स संबंदित है तो कवर जाति से जो पाइख है आपका कवर जाति से संबंदित है सिजी परतारों इसमें पूछा है उसी प्रकार बात करें कि बिहार, जाति मुक्छे तक किस जिलह में निवास करती है तो आप बताएंगे सर्गुजbook में सिजीपकीस 2019 जितने भी विय जन जाती का मुल निवास उडिशा राज्य है तो आप बताएंगे गदवा सिजी पेसे 2016 और व्यापम 2009 में कक्सार नितिक किस जन जाती से संबंदित है तो ये आपका अभुज मारिया व्यापम 2013 में आया हुआ है 36 वारी की एक विशेष पिछली जन जाती कोन से अभुज मारिया सिजी पेसि 2019 में पुछा गया है रैपुर संब्धा की विशेष पिछली जन जाती कोन से है कमार सिजी पेसि 2017 तीका यहां तक क्लियर हुआ जितने भी प्रसना देखिए कितने सारे हैं पूरा व्यापाओं और पेस्जीम आया हुआ है अगर आप लोग पुलिस भरती जाने की SI एक्जाम मेंस की तैयारी कर रहे हैं तो बिल्कुल वीडियो सही है एडियो की तैयारी करना चाहते हैं बिल्गुल सही है, हॉस्टल वाड़ना के तयारी करना चाहते तो बिल्गुल सही हैं, क्योंकि 36 गड़ना में बहुत जल्द हॉस्टल वाड़ना एरियों की भढरती आने वाली है, तयारी करना चाहते हैं तो new page program किया गया है, समय आपको मैं बता दे रहा हूं, साढहे साथ है ना साड़े साथ से लेकर साड़े नौ के बज़े recorded class upload की जा रही है daily class करते जाएगा मेरा नाम है रुपेश और आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर अगर आपने अभी तक चैनल को subscribe नहीं करें तो जल्दी से जाएगा व्यूडियो को subscribe कर लिजेगा अगर WhatsApp ग्रूप से जुना चाते हैं तो दिये गया description के लिंक में जाकर अब जूड़ सकते हैं अगर कोई भी अगर डिक्कत हो कुछ भी कमेंट करना है तो आप कमेंट करके doubt clear कर सकते हो ठीक है चलिए सभी पर इक्षाओं के लिए उप्यूगत है कक्सार निते किस जन जाते समुझे अब उजमाड़े अव्यापम दजार 13 में ठीक है यह जितने भी है देखे यहाँ पर पूरा अव्यापम और PSC एक्जाम में पूछा गया इसलिए में बार बार आप सभी को कह रहा हूं तैयारी अच्छे से किजिएगा और जो भी मैं वीडियो लाता हूं ऐसी रिलेटेड वीडियो लाता हूं ठीक है चलिए कहां तक पहुंचे थे 17 तक हो गया था क्या हाँ प्रधान जन जाती मुख्य तक कि जिलेव निवास करती ही कबिर्धाम याद रखी कहा जो प्रधान जन जाती है कबिर्धाम जिलेव निवास करती सिजी PSC 2019 में 36 गड़ की आदिव जन जाती गुरूप PTG कौन है ये PTG कौन है आप लोग कमेंट करके बताईएगा ठीक है आप सभी किलेव फोस्चन है PTG क्या है ठीक है नाहार एक उप जन जाती किसकी बईगा की PSC 2015 में धन का किसकी उप जन जाती है उरा व्यापम 2009 में पूछा गया है ठीक है अब उजमारिया इस 36 गड़ राज्य की किस जन जाती की उप जाती है गोन और सबसे पहले आप सभी याद रखने है 36 गड़ में 42 प्रकार की जन जाती पाई जाती है एवं 161 उप समूँ पाई जाता है ठीक है एक बार याद रखेगा 36 गड़ में 42 प्रकार की जन जाती एवं 161 उप समूँ पाई जाता है जबकि इसके जो आटिकल नमबर है यानि कि 342 में लिया गया है ठीक चलिए अब देखेंगे धनका वाला हो गया था अभुजमारिया वाला हो गया था चलिए अभुजमारिया इस छतिर राजय के जन जाती ये गोड़ वाला में आपको बताया था और गुरामाट विवाह के वीनिमाई विवाह से संबंदित है ठीक है जो गुरामाट विवाह होता है उसको वीनिमाई विवाह भी कहा जाता है व्यापन 2016 में कुछ है घोटूल की जन जाती से संबंदित है तो मूरिया जन जाती से संबंदित है CGPST 2018 लाइबेरियन में आया हुआ है सेवा विवाह यानि कि लमसेना का प्रसक्स किस जन जाती है गोण कौन सा सबसे पड़ा जन जाती कौन सा है गोण जन जाती हाँ चलिए सल्पी नामा क्पदार्थ किस चन जाती से संबन दित है लोगप्रिय मारिया 36 गड़ में पुनर विवाह को से माना ते किस नाम से जाना जाता है जो पुनर विवाह होता है उसको चुरी पहिना विवाह या फिर अर उतो विवाह इसको याद रखना ठीक है अर उतो विवाह या फिर चुरी पहिना विवाह या फिर पूनर विवाह को ही कहा जाता है ठीक है 36 गड़ में दूतला उटावा विवाह कौन से जन जाती में होता है गोड जन जाती में होता है ठीक है यह आप संदिया गया है गोदना गोदवाने वाली जन जाती को ओजह कहते हैं ठीक है क्या कहते हैं ओज़ा कहते हैं एक बार फिर से समझेगा क्या कहते हैं ओज़ा गोदा गोदनाने वाली जन जाती ओज़ा याने कि CGPSC 2020 में पुछा है लोहा बनाने वाली अनुसुचित जन जाती अगरिया CGPSC 2018 ठीक है छिंदे के पट्टाई से चट्टाई वा टोगरी कौन बनाते हैं शिकारी लोक बनाते हैं व्यापंग दुजर सतरा लोही की पुजा दुरगदेवी की पुजा मानते हैं कमार में सरवा जुड़ुंको हिंदी में सांती के लोटो कहते हैं अमिता की इस्तन की परंपरा डंडामी माडिया सिजी पेसी 2019 जो 36 गे जंजाती है है न लोगों को प्रचलिक ढूंकू प्रथा कहा जाता है वो आपके 36 गे जंजाती लोगों में प्रचलिक जून को ही विवा हट विवा के रूप में जिसमें लड़की भाग कर अपने प्रेमी की घर आ जाता है और वहां रहने लगते हैं इसी को हम हट विवाह भी कहा जाता है ठीक है यहां तक आपको टोटल 33 कोर्शन करा चुका हूँ जो आपके व्यापां और प्यस्टी में पूछा गया है अब आने वाली भरतिया कौन-कौन से है होस्टल वाडान हो गया है एडियो हो गया है और अमीन पटवारी हो गया है ना यह आपकी वेकेंसिप बहुत जल्द देखने को मिल सकता है अगर आप तयारी करना चाहते हैं छात्रवास अधिक्षक, एडियो और अमीन पटवारी एडियो का फुल फार्म होता है साहग विकास विस्तार अधिकारी और एज का मतलब होता है होस्टल वाडान जाने के छात्रवास अधिक्षक अगर आप लोग ऐसे ही तयारी करना चाहते हैं अगर आप ने अगी तक चैनल को सस्क्राइब भी नहीं किया है तो जल्दी से जाएगा सस्क्राइब करा लिए सबसे पहले बाते हैं कि आपको फूर्क फ्री क्लास करा जा रहे है कोई भी पैसा नहीं लिया जा रहा है इसलिए कह रहा हूँ कि वीडियो को लाइक कर देज़ेगा वीडियो कैसे लगा आप कमेंट करके बताजेगा और ऐसे और भी वीडियो पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर देज़ेगा ठीक है आज के लिए इतना ही डेली क्लास कराएंगे बच्चों आप लोगों को ऐसी वीडियो पर बने रहें